नमस्कार दोस्तों, आज 7 नवंबर को जानेंगे देश के सभी राज्यों का मौसम का हाल। उत्तर भारत में नवंबर की शुरुआत में ठंड गायब है। दिल्ली में प्रदूषण के बीच तापमान अभी भी 30 डिग्री से ऊपर बना हुआ है। पहाड़ी इलाकों में ठंड बढ़ रही है। जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड में तापमान में गिरावट देखी जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार 8 नवंबर से ठंड बढ़ने की उम्मीद है। नवंबर महीना शुरू हो गया है, लेकिन ठंड कहीं गायब सी ही लग रही है। दिल्ली सहित पूरे उत्तर भारत में अभी ठिठुरन तक महसूस नहीं हो रही है। हाँ, पहाड़ी इलाकों में जरूर कई जगह तापमान में गिरावट आई है। मौसम विभाग 8 नवंबर से 15 नवंबर के बीच ठंड की दस्तक देने के संकेत दे रहा है। इस बीच आपको बताते हैं कि आज का मौसम कैसा रहने वाला है। आइए एक नज़र डाल लेते हैं। दिल्ली से सटे राज्यों पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ की बात करते हैं। यहाँ दोनों ही प्रदेशों में आज मौसम साफ रहेगा। पंजाब में आज अधिकतम तापमान 31 डिग्री तो वहीं न्यूनतम तापमान 16 माइनस सत्रह डिग्री दर्ज किया जाएगा। ऐसा ही मौसम आगे एक हफ्ते तक बना रहेगा। हरियाणा की बात करें तो यहाँ भी ठंड आने में अभी देरी है। सुबह शाम के तापमान में हल्की गिरावट जरूर लोगों को थोड़ा सुकून दे रही है। दोनों की राजधानी चंडीगढ़ में भी कमोबेश ऐसा ही मौसम रहने वाला है। पहाड़ी राज्यों में तापमान गिरना शुरू हो गया है। जम्मू कश्मीर की बात पहले करें तो यहाँ अनंतनाग, कुकेरनाग, कुपवाड़ा और पहलगाम जैसे इलाकों में न्यूनतम पारा एक से छह डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। अधिकतम तापमान 20 डिग्री तक रहने की संभावना है। उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ आज मौसम साफ रहेगा। यहाँ भी न्यूनतम पारा गिरना शुरू हो गया है। देहरादून के आसपास की बात करें तो न्यूनतम पारा पंद्रह माइनस सोलह डिग्री के बीच है। कई इलाकों में यह माइनस में दर्ज हो रहा है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ अधिकतम तापमान अठारह माइनस बीस डिग्री तो न्यूनतम आठ से ग्यारह डिग्री पर है। पहले बात उत्तर प्रदेश की करते हैं, जहाँ अभी ठंड ने दस्तक नहीं दी है। यूपी के पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों में आज मौसम शुष्क रह सकता है। सुबह के समय धुंध छाने के साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश में हल्का कोहरा भी रहने की भी संभावना है। कई क्षेत्रों में न्यूनतम पारा 20 डिग्री के नीचे आने लगा है। राजस्थान की बात कर लेते हैं। यहाँ आज मौसम साफ रहेगा। न्यूनतम पारा 20 डिग्री के पास नोट किया जा रहा है। अगले एक सप्ताह तक इसमें उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। मध्य प्रदेश में ठंड को लेकर अच्छी खबर है। यहाँ।